नमस्कार, इस खास पेशकश में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अंकित शर्मा। तो आज हमारे साथ ऐसी शख्सियत मौजूद है जो पीपल फॉर एनिमल संस्था के लिए काम कर चुके हैं, मनधीर सिंह मान जी। सबसे पहले हम आपका स्वागत करते हैं अपने इस प्रोग्राम में।
धन्यवाद।
और हमारे साथ यहाँ पर वरिष्ठ पत्रकार विनोद वैष्णव भी मौजूद है, उनका भी हम स्वागत करना चाहेंगे अपने इस प्रोग्राम में। तो आइए आज हम बात करते हैं कि एक संस्था से जुड़े हुए समाज सेवी मनधीर सिंह मान जी जो अब राजनीति में आ चुके हैं, पहले भी आ चुके हैं, लेकिन अब इनकी शुरुआत एक नए स्तर पर हो रही है। ये फरीदाबाद लोकसभा के चुनाव लड़ने जा रहे हैं। तो आइए इनसे जानते हैं कि आखिर इनका जो ये चुनावी रंग ढंग है ये कहां से शुरू हुआ और कब शुरू हुआ। जी मनधीर जी, थोड़ा सा बताइए कि कब आपका चुनावी प्रक्रिया ये पूरी शुरू हुई और कब आपने राजनीति में पहला कदम रखा।
मैं पीपल्स फॉर एनिमल में था जब मैं जनता की सेवा करता था, लोगों के दुख सुख में भी जाता था, समाज सेवी भी रहा हूँ मैं। तब मुझसे जनता ने, लोगों ने कहा कि आप जैसा इंसान हमारे देश का नेता होना चाहिए। तो मैंने उनके लोगों की जनता की आवाज़ सुन के 2012 में लोकसभा की तैयारी की थी। लोकसभा की तैयारी में मेरी तैयारी मैंने आज़ाद ही लड़ने की कोशिश की थी, लेकिन करीब छः सात महीने इलेक्शनों से पहले मेरे को बीजेपी के जो प्रभारी थे उन्होंने मुझे आके ज्वाइन करवाया और कहा कि हम आपको पूरा मान सम्मान इस पार्टी में दिलाएंगे। उन्होंने मेरे से वादा किया था कि हम आपसे एक बड़ी रैली का आपको प्रोग्राम देंगे, लेकिन उन्होंने मुझे रैली का कोई प्रोग्राम नहीं दिया और ना मिलने पर हताश होकर मैंने एक अपने कैप्टन अभिमन्यु जी को बुलाया।
जी।
उन्होंने मेरे न, मेरे बुलावे पे मुझे आने के लिए कहा। उन्होंने आने के लिए कहा, तब मैंने उन्हीं के लिए फरीदाबाद में एक बहुत बड़ी रैली को आयोजन किया। उस रैली का नाम था जनजागृति रैली। विवेकानंद जी के जन्मदिन के उपलक्ष्य में वो रैली रखी गई थी। उस रैली में मैंने लाखों आदमियों की भीड़ अकेले ने इकट्ठा करके दिखाई थी, लेकिन उसी रैली को रोकने के लिए भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने, नेताओं ने कोशिश की, लेकिन फिर भी मैंने अकेले ने अपने दम पे करके दिखाई। उस रैली को रोकने के लिए खाली भाजपा के कार्य, भाजपा के ही नेता नहीं, कांग्रेस के भी बड़े नेताओं ने कोशिश की। उनको पता था कि अगर मुझे मौका मिलता है तो फिर आगे लोकसभा में उनका नंबर नहीं आएगा। तो फिर भी मेरी कामयाब रैली रही। उसके बावजूद भी मैं टिकट में हर सर्वे में नंबर वन था। मुझे टिकट ना दी गई, कृष्णपाल गुर्जर जी को टिकट दी गई। फिर मैंने, जनता ने मुझसे कहा कि आपका हक था, आपको इलेक्शन लड़ना चाहिए। फिर मैंने पार्टी छोड़ दी इसी वजह से कि मुझे मेरा हक उसमें नहीं मिला।
जी।
टिकट का मैं हर सर्वे में, चाहे कोई मोदी के नाम की सर्वे हो, चाहे आरएसएस के नाम की सर्वे हो, चाहे बीजेपी के नाम की सर्वे हो, इनकी पाँच छह प्रकार की सर्वे होती है, हर सर्वे में मैं नंबर वन था।
जी।
लेकिन फिर भी मेरी टिकट काटी गई। इसका मेरी जनता को, मेरे प्रदेशवासियों को बहुत दुख हुआ। मैंने छोड़ के उसको इलेक्शन की तैयारी की।
जी।
तभी जब जनता ने, जब उस टाइम पे मोदी की लहर बहुत ज़्यादा थी, मोदी ने इतना लुभा लिया था जनता को कि मैं पंद्रह लाख के आपको खाते में डालूँगा, तो हर गरीब ने, हर उसने सोच लिया कि भाई तुम तो लखपति बनने वाले हो, मोदी तुम्हें लखपति बना के छोड़ेगा। तो सब जनता का रुख फिर उधर जाने लगा। उसी बीच इनेलो पार्टी ने, अजय जी ने, अभय जी ने, उनका, उन्होंने मेरे से कहा कि आप हमारा समर्थन दीजिए।
जी।
तो मैंने इन्हें उस टाइम पे फिर अपने पीछे हटते हुए, इलेक्शन को छोड़ते हुए उनको समर्थन दे दिया था।
जी।
उसके बाद फिर मैं साइलेंट रहा बिल्कुल।
जी।
फिर कई साल में साइलेंट रहा। फिर मुझे बीजेपी वालों ने दो साल पहले, दीपक मंगला जी हैं जो, उन्होंने मेरे से कहा था कि आप पार्टी में आ जाओ कि आपको बहुत सम्मान मिलेगा।
जी।
फिर उन्होंने मुझे पार्टी में बुलाने के लिए कहा। फिर आगे टाइम मिलते मिलते कृष्ण पाल जी ने मेरे से कहा कि छोटा भाई बना के रखूंगा। उन्होंने मुझे पार्टी ज्वाइन करवाई।
जी।
इन्होंने बहुत ऊंचा सम्मान दिलाने के मुझे वादे किए। मैं इनसे मिलता रहा बार बार। इन्होंने मुझसे यही कहा कि अभी दो चार दिन और रुक जाओ मान साहब, कुछ दिन रुक जाओ, कुछ दिन रुक जाओ।
जी।
एक इतने बड़े नेता को इन्होंने दबाने की कोशिश की।
जी।
इन्होंने सोचा कि मैं, मेरी राजनीति खत्म हो जाए, क्योंकि कृष्ण पाल जो गुर्जर जी हैं उनको पता है कि अगर मुझे मौका मिलता है तो उनका सबका फिर नंबर नहीं आने का।
जी। जी। जी।
तो उन्होंने मेरी राजनीति खत्म करने की पूरी कोशिश की, मुझे ज्वाइन करवाया और मुझे कोई पद तक भी नहीं दिया।
जी। जी।
फिर वहीं मैंने बहुजन वालों से, बहुजन समाज पार्टी से, उनके मेंबरों से, उनके कार्यकर्ताओं से मेरी मुलाकात हुई।
जी।
उन्होंने बताया कि हमारी पार्टी में मान सम्मान सब कुछ मिलता है, आप हमारी पार्टी में आइए, हमारी पार्टी से तैयारी कीजिए, कोशिश कीजिए, जैसा आप मेहनत करेंगे पार्टी आपको देगी।
सर, आपने 2013 में जब बीजेपी ज्वाइन की, लेकिन उसके बाद आपने फिर निर्दलीय, आपने बताया कि आपको टिकट नहीं मिला, फिर आपने निर्दलीय आवेदन किया, लेकिन आप फिर भी चुनाव नहीं लड़े, आखिर क्यों?
बस मैं यही तो कहना चाहता हूँ, उस टाइम पे मुझे ऐसा लगा कि मोदी जी के लुभावने वादों में पब्लिक ज़्यादा आ रही है और हो सकता है कि वहाँ मेरी हार भी हो।
जी। जी।
और वहीं पे जहाँ तक फिर मुझे जब अजय भाई साहब ने और अजय भाई साहब ने मुझे कहा, तो मुझे ऐसा लगा कि मैं उनके साथ मिलके उनको मजबूती करूं, उनको मजबूत करूं।
और
लेकिन आपने उस समय बीजेपी में रहते हुए आपने इनेलो को समर्थन किया था।
नहीं, बीजेपी को छोड़ने के बाद मैंने इनेलो को समर्थन किया था। मैंने वो भी फार्म भी भर दिया था, मेरा गैस का सिलेंडर निशान आया था।
जी।
लेकिन उसके बाद जब अजय भाई साहब से, अभय भाई साहब से फिर उन्होंने दिग्विजय भाई साहब को घर भेज दिया कि क्या आप ज्वाइन कर लो मान साहब। फिर मैंने उनको समर्थन दे दो आप हमें।
जी।
हम बिल्कुल मैंने उनको तहे दिल से समर्थन दिया, उनकी बातों पे फूल चढ़ाए और उनके साथ दिया।
जी जी।
फिर मैं समर्थन देने के बाद बिल्कुल साइलेंट रहा।
जी।
उसके बाद मुझे बीजेपी वालों ने तीन साल बाद फिर बहकाना, दो साल बाद फिर बहकाना शुरू कर दिया और मुझे पार्टी में लाके मेरी पार्टी, मेरी राजनीति को खत्म करने की पूरी कोशिश की बहुजन, ये बीजेपी पार्टी ने।
मान साहब पहले भाजपा मान साहब पहले भाजपा फिर इनेलो फिर भाजपा और अब बसपा ज्वाइन की है। अब कहाँ जाकर आपका ये सफ़र रुकेगा?
जी।
कौन सी पार्टी में आप आगे जाएँगे?
देखो ये, यही बात तो मैं अभी कह रहा था, जहाँ पे आप बीच में रुक गया, वही बात मेरी पूरी होने वाली थी कि मैं किस तरह से बहुजन उसमें गया था बीजेपी में और किस कारण मुझे उसका समर्थन देना पड़ा इनेलो का और अब भाजपा में मैं किस कारण जा रहा हूँ।
जी।
मैं वही चीज आपको बताने जा रहा था कि उस टाइम पे मुझे जब पब्लिक कार्यकर्ताओं से मुझे पता चला कि मान मिलता है, सम्मान मिलता है, फिर मैं इनके लीडरों से मिला, सीनियरों से मिला बहुजन समाज पार्टी के, तो मुझे वहाँ आदर प्यार और इतना मिला कि जिसकी कोई हद ही नहीं।
जी।
तो मैं अब इस पार्टी में जुड़ा हूँ। इस
लेकिन बड़ा सवाल मान साहब यहाँ ये आता है कि जब आप बीजेपी में थे, आपके साथ धोखा हुआ, आपको पता है कि आपको टिकट नहीं दी गई, आप उससे बहुत नाराज हुए और आपने फिर दोबारा इनेलो को समर्थन दे दिया। तो आपने जब इनेलो को समर्थन दे दिया तो आपने इनेलो क्यों नहीं ज्वाइन किया, आप दोबारा बीजेपी में ही क्यों आ गए?
उसका भी एक कारण है, क्योंकि बीजेपी वाले ने मुझसे वादा, मतलब झूठे वादे किए थे।
जी।
लोगों ने सोचा, मेरी जो जनता ने सोचा, जो जनता की आवाज आई, मैं सुनता हुआ आता था, उन्होंने कहा मान साहब ने गलती कर दी, बीजेपी को ज्वाइन करना था, बीजेपी नहीं छोड़नी चाहिए थी, आज एमएलए की टिकट होती, मंत्री होते, लेकिन मुझे पता था ये मुझे एमएलए की टिकट भी नहीं देते और मंत्री पद भी नहीं देते।
जी। जी। जी।
फिर मैंने जनता की अपनी आवाज के ऊपर मैंने फिर कोशिश की, मैं मेरी जनता इसका बुरा ना माने। फिर मैंने उनके जुड़ने की कोशिश की, अगर मैं इस जिस पार्टी मेरे करे का मानेगी जो मैंने बीजेपी के लिए मेहनत की है, तो मुझे कहीं से बड़ा चेयरमैन वगैरह है, कोई हरियाणा स्टेट कोई पद दिवाएगी।
जी।
लेकिन वो भी मेरी जनता की आंख खुल गई कि उस, अब भी मेरी जनता समझती है कि लड़के ने सही किया जो बीजेपी में नहीं गया।
जी।
बीजेपी में जाता तो इसकी राजनीति खत्म हो जाती, और जाके देख लिया तो अब जनता के आगे सारी बातें आ गई हैं कि भाई वहां से धोखे के सिवा इसके पास कुछ नहीं है।
जी।
अब जहां आया लड़का सही जगह पे आया, मुझे सब जगह सब यही आशीर्वाद मिलते हैं कि अब आपने सही पार्टी चॉइस, चॉइस की है, बहुत अच्छी जगह आए हो और आप इस पार्टी के साथ मेहनत करो, आप बहुत आगे तक बढ़ोगे।
मान साहब अगर बसपा आपको लोकसभा का उम्मीदवार नहीं बनाती है पार्टी से तो क्या फिर दोबारा से निर्दलीय लड़ेंगे या किसी दूसरी पार्टी को समर्थन करेंगे?
मैंने अभी अभी यही बात पे मैंने खत्म किया है कि मैं इस पार्टी के साथ जो मेरी जनता और सबकी आवाज है, मेरे लोगों की आवाज है, सबने कहा इस पार्टी के साथ मेहनत करो और मेहनत का सब कुछ मिलता है। अगर जो मुझे पार्टी इलेक्शन लड़ाएगी तो इलेक्शन लड़ूंगा और कहेगी किसी और को लड़वाना तो किसी और को लड़वाऊंगा।
जी। तो 2019 के लोकसभा चुनावों को लेकर आपकी क्या तैयारियां हैं मान साहब?
2019 के चुनावों को लेकर हमारी वही तैयारियाँ हैं जो हर पार्टी कर रही है कि हम मजबूती से आए, लेकिन इस 2000 चुनावों में जो बहुत जो इसने बीजेपी सरकार ने जितने देश को नीचे लाया गया है, देश को गड्ढे की तरफ़ धकेला गया है, मैं तो ये कहूँगा कि ऐसा ही चलता रहा तो देश का हर नागरिक मजबूर हो जाएगा इनके खिलाफ हथियार उठाने के लिए भी, क्योंकि आज अर्थव्यवस्था चरमराई पड़ी है और देश की हर जगह बुरी हालत है, चाहे किसी में क्राइम में ले लो, क्राइम बढ़ता हुआ जा रहा है।
जी। जी जी। जी। जी।
आप कहीं भी रोजगारी में देख लो, रोजगारी हरियाणा में किसी को भी नहीं मिली आज तक हमारे युवाओं में।
जी।
किसी भी कार्य को देख लो, कहीं आज बरसातों में, कहीं हमारे फरीदाबाद का लोकसभा का कहूँगा मैं, बरसातों के टाइम में इतना पानी भर जाता है कि आधे कई बार बच्चे स्कूल नहीं जा पाते, बीमार हो जाते हैं पानी में, उस, उसमें निकल के जाते हैं तो ऊपर पैर उठा के चप्पलों को जूतों को हाथ में लेके निकलना पड़ता है।
जी।
कई आदमी, कई इंसानों की नौकरियाँ छूटती हैं, वो ड्यूटी नहीं जा पाते। जब रोज जब मजदूर आदमी ड्यूटी नहीं जा पाएगा किसी कारणवश, वो इस महँगे जमाने में कैसे अपने बच्चों का पेट भरेगा? तो वही कानून व्यवस्था खराब रही है, सब चीज सारी व्यवस्था इस सरकार में खराब रही है। और आप सभी को पता है कि इस सरकार की पोल बहुत जल्दी खुलने वाली है।
तो पहले बीजेपी से केंद्रीय राज्य मंत्री जो अभी हैं हमारे कृष्ण पाल गुर्जर जी, वो साढ़े छह लाख वोटों से जीते थे। तो अब की बार आप उनके सामने अगर रहेंगे तो क्या आप उन्हें टक्कर दे पाएँगे?
मैं ये कहूँगा, मुझे पार्टी मौका देती है तो वो साढ़े छह लाख से जीते हैं।
जी।
आज जनता के दिल में जो मैंने जनता के लिए जनता की सेवा कर रखी है, जो लोगों के भाव हैं, अगर पार्टी मुझे देती है तो साढ़े छह लाख की जगह मुझे सात लाखों से जिता के भेजेगी पार्टी जनता।
आज भी मान साहब मोदी लहर है, युवा आज भी मोदी की तरफ़ है।
ये आपका ये नहीं नहीं, इस बात पे मैं आप बिल्कुल नहीं मानूँगा। मोदी की कहीं भी लहर नहीं है, मोदी की लहर हर जगह फ्लॉप होती जा रही है। मोदी का कोई वादा सच्चा नहीं हो रहा। आज हर गरीब जो आस्था लगा के जो उन्होंने मोदी पे विश्वास किया था, भाई मैं लखपति बनूँगा, मुझे घर बैठे वो मिलेंगे, मकान मिलेंगे, नौकरियाँ मिलेंगी, ये बताओ किस स्तर पे देश के लिए अच्छा काम हो रहा है।
जी, तो चुनावों को लेकर, चुनाव लड़ने के लिए आपके प्राथमिक मुद्दे क्या रहेंगे सर, वो जरा बताइए।
सबसे पह, सबसे पहला मुद्दा तो हमारा भ्रष्टाचार को खत्म करने का होगा, जो हमारे देश में बढ़ता जा रहा है।
जी। भ्रष्टाचार खत्म करने के लिए तो प्रधानमंत्री ने नोटबंदी जैसी एक बहुत बड़ी विशाल एक विचारधारा वो लाए थे और उसको करने के बाद भी आज तक
नहीं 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 नहीं, बिल्कुल देखो देखो, इसको बिल्कुल नोटबंदी नहीं कह सकते, इसको तो एक तानाशाही कह सकते हैं। नोटबंदी करते तो सिस्टम से करते, जो पुराना पैसा जाए वो बैंक में जाए, जो नया है वो आए।
जी। जी।
इसमें तो जनता का, आम का आदमी का दो तो महीने, चार चार महीने तो वैसे उनके खराब कर दिए, बिजनेस ठप कर दिया, जिनके छोटे बिजनेस थे वो कर नहीं पाए। और जब एक बार बिजनेस रनिंग में से कट डाउन होता है, वो बिजनेस कहाँ सक्सेसफुल हो जाता है।
जी जी।
सब देशों को लाइन में लगा दिया, सब कुछ किया। ये तानाशाही फैसले, मैं इनको ये नहीं कह सकता कि नोटबंदी से हमारे देश का भला हुआ। अगर हमारे देश के ऊपर, हमारे देश के पास कुछ पैसा ब्लैक मनी बचा होता, दिखा होता, तब तो नो, नोटबंदी का फायदा था। आज वही नोटबंदी पूरे के पूरे नोट हो गए और कहीं किसी कैसे भी इनके आदमी रईस हो गए, अंबानी जैसों के चेहरे सामने आ गए जिन्होंने अपने नोटों को कैसे एक नंबर में किया, इन्होंने कैसे किया, तो नोटबंदी से हमारे देश को कुछ भी हासिल नहीं हुआ।
मान साहब, अगर लोकसभा में जनता आपको उम्मीदवार बनाती है और जिता करके लोकसभा भेजती है तो सबसे पहले फरीदाबाद के लिए आप क्या कार्य करना चाहेंगे? सिर्फ फरीदाबाद के लिए।
मैं मैं वही तो कहना चाह रहा हूँ। अभी भाई जी ने मेरी बात को काट दिया था। फरीदाबाद में सबसे पहले भ्रष्टाचार को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, फिर फरीदाबाद जो मौका मिलेगा मुझे जहाँ तक भी हुआ कि युवाओं को मजबूत करने का मौका करेंगे, चाहे वो कैसे भी खेल के स्टेडियम है या खेल के जो भी हमारे फरीदाबाद में खेल की और शिक्षा की बहुत कमी है, सारी वो खेल की और शिक्षा की कमी पूरी करी जाएगी ताकि हमारे देश की जड़ मजबूत हो, नींव मजबूत हो।
जी। जी।
जब नींव मजबूत होगा, पौधा जब ही मजबूत होगा, देश जब ही मजबूत होगा। तो सबसे पहले तो हमें देश की मजबूती सुधार करनी है और जो भ्रष्टाचार है वो रोकना है, और उसके अलावा समाज के जो भी कार्य हैं, जो भी जनता के लिए जो भी हो सकते हैं, उनके भले के लिए, उनके रोजगार के लिए, उनके व्यापार के लिए, वो सारे कार्य हम करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे और करेंगे।
तो मान साहब, एक बहुत ही बड़ी चीज जो कि इनेलो और बसपा में गठबंधन है और इनेलो में अभी आपसी रार चल रही है, उनके परिवार में एक बहुत ही कलह जो चल रही है सभी के सामने है, वो बहुत ही विख्यात भी है। तो उसको लेकर मैं आपसे जानना चाहता हूं कि अगर वो, अगर ये समर्थन गठबंधन नहीं रहता तो क्या, तो क्या होगा, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
देखो, मैं ये कहता हूं हमारा गठबंधन अटूट है।
जी।
जो भी जिसके पास चश्मे का निशान होगा, जिसके पास इनेलो पार्टी होगी, हमारी उससे गठबंधन हुआ और ये आठ महीने पहले हो चुका और ये गठबंधन बहुत मजबूत है।
जी।
ये बहन, ये हमारे बड़े वो सीनियर लोग भी कह चुके हैं, प्रभारी भी कह चुके हैं, अध्यक्ष जी भी कह चुके हैं, और अभी अभी अजय चौटाला ने भी कहा, अभय चौटाला जी ने भी कहा, सबने कहा है कि ये गठबंधन मजबूत है और ये गठबंधन टूटेगा नहीं। और गठबंधन टूट, अगर गठबंधन टूटता भी है, अगर गठबंधन टूटता भी है तो मैं पार्टी के साथ हूं।
अगर, अगर कहीं ना कहीं जी।
मैं पार्टी के लिए जो भी मेहनत है मैं करूंगा और करता रहूंगा। मैं तो, मुझे तो इस, इस गठबंधन के बारे में तो हमारे सीनियर लोग जाने, पर
जी, अगर गठबंधन कहीं ना कहीं टूटता है तो क्या बसपा अपने प्रत्याशी उतारेगी?
बिल्कुल उतारेगी। अगर जो गठबंधन टूटता है तो बसपा पूरे दस के दस प्रत्याशी उतारेगी, और गठबंधन बना रहता है तो गठबंधन के दस के दस प्रत्याशी उतरेंगे।
आज लोकसभा क्षेत्र में मान साहब क्राइम दिन पे दिन बढ़ता जा रहा फरीदाबाद में, इस पर क्या प्रतिक्रिया है आपकी?
इस पे यही प्रक्रिया आप सबको पता है। मामा भांजों ने जब लंबे लंबे हाथ फैला रखे हैं, और मैं ज़्यादा खुल के नाम नहीं लेना चाहता, आप सभी को पता है कि लोकसभा में इस सारी इसको फरीदाबाद को खराब करने वाला अर्थव्यवस्था खाली मामा और भांजे हैं।
जी। तो आप फरीदाबाद लोकसभा से चुनाव लड़ना चाहते हैं, लोगों की कुछ उम्मीदें होती हैं, लोग चाहते हैं कि हमारा नेता ऐसा निकले, ऐसा निकले, तो मैं उनको देखते हुए आपसे एक चीज जानना चाहता हूं कि लोग आपको ही क्यों वोट करें?
क्योंकि मैंने 2012 से तो मैंने पार्टी बना के सेवा की है, लेकिन मैंने जब से मैंने कॉलेज छोड़ा है, जब से ही मैं जनता के बीच में रहा हूँ, हर सामाजिक कार्यों में रहा हूँ। एनिमल राइट्स के लिए मैंने जीव जंतुओं के लिए सेवा की है, जो बोल भी नहीं सकते, मैंने उनके लिए भी सेवा की है काफी। शायद उनकी ही आत्माओं की दुआ हो जो लोगों ने मुझसे प्यार किया और मैं उनकी सेवा कर पाया। अब मैं लोकसभा की सेवा कर रहा हूँ, लोकसभा के लोग जानते हैं, हाँ मैंने दिल से सेवा की है पूरी लोकसभा की, और मुझे टाइम मिलेगा लोकसभा के बाद तो मैं बाहर की भी सेवा करूंगा। पार्टी हमारी आती है तो हरियाणा में पूरी में मेहनत करेंगे और जहां तक भी होगा वहां सेवा करेंगे।
तो सुना आपने कि मनधीर सिंह मान जी आखिर किस तरह बीजेपी के बारे में उनके भ्रष्टाचार मुक्त होने के दावों को खोखला बता रहे हैं और इन्होंने और भी काफी सारी दलीलें रखी हैं कि पानी से लेकर बिजली तक कितनी ही सारी समस्याएं हैं, अगर उनकी सरकार आती है तो वो इन सब चीजों को खत्म कर देंगे। तो मनधीर सिंह मान जी से अब हम विदा लेना चाहेंगे और अपने इस खास प्रोग्राम में बस इतना ही। बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए। नमस्कार।